पिछली वीडियो में अपना exercise 6.2 complete हो चुका है और आज से आपने start करने वाले है exercise 6.3 तो exercise दे स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंट्रॉडक्षन में कुछ important points बताऊंगा जो कि helpful रहेगा आपको exercise 6.3 के questions को solve करने के लिए अगर पिछले किसी exercise का आपको वीडियो देखना हो, जो वीडियो आपसे मिस हो गया हो तो इस वीडियो के description box में आपको पिछले सारे exercise का link मिल जाएगा साथ ही पिछले chapter का भी आपको link मिल जाएगा आप वहाँ पर जाके उन वीडियो उसको देख सकते हो और अगर किसी question में आपको कोई doubt है तो description box में आपको मेरा email address भी मिल जाएगा आप मेरे को email करके अपने doubts को पूछ सकते हो और मैं आपके पुछे वे doubt के लिए कुछ वीडियो बना दूँगा और in case आपका doubt तब दी clear नहीं होगा तो आप मेरे को दुबारा mail कर लेना जिसमें मैं आपको WhatsApp नंबर शेयर कर दूँगा तो आप मेरे से WhatsApp में भी वीडियो कॉल करके या message करके अपने doubts को clear कर सकते हो इन case अगर आपको email करना नहीं आता है तो आप description box में देखोगे एक आपको link मिल जाएगा email tutorial का और email करना सीख सकते हो सिखने के बाद जो कुछ भी आपका doubt होगा आप एक paper में लिख के उसका photo खीच के मेरे को email कर सकते हो तब मैं आपके doubt को clear कर दूँगा तो देखते हैं, start करते हैं exercise 6.3 के कुछ important points को चलिए whiteboard के तरफ चलके देखते हैं उसको तो अब तक आप देख चुके हो कि किसी भी number का square कैसे निकाला जाता है और जो number आता है square, number बोलते हैं उसको या perfect number बोलते हैं, जैसे suppose 1 का square निकालेंगे आपन तो answer आता है 1, क्योंकि 1 into 1, 1 होता है अगर 2 का square निकाला जाए, ठीक है 2 का square तो answer होता है 4, यह number perfect number होता है यह square number बोलते हैं, तो अब क्या होगा हम लोग देखेंगे कि square root क्या चीज़ होता है, ठीक है square root के बारे में मैं आपको इस chapter के introduction में बता चुका हूँ, यानि कि जो exercise 6.1 था उसका जो introduction part है, वहां मैं आपको बताया था कि square root क्या होता है, ठीक है उसका actual meaning क्या होता है एक square का जो जड़ होता है उसको हम लोगे square root बोलते हैं, अगर आप वो वीडियो नहीं देखेंगे, तो exercise 6.1 का पहला वीडियो आप देखेंगे न, some important points के नाम से, तो वहां आपको समझ में आ जाएगा, अब देखें, square root ठीक है, जो square का root होता है उसको, मतलब actually क्या होता है यहां पर, देखो, अगर 5 का square निकालेंगे, तो answer आता है 25, ठीक अगर आपको square निकालना है किसी भी number का, suppose 7 का square, या 17 का square ठीक है, 7 का square आगे, 49 ठीक है तो आप क्या करोगे, 7 इंटो 7 49 आ गया, अगर आपको 49 दे दिया जाए, और यह बोला जाए कि इसका, जो square root है, वो find out करो, तो आपको क्या करना है आपको यह number find out करना है, जिसको similar number से multiply करने पर 49 आ जाए ठीक है, यह है इसका square और यह है इसका square root 49, ठीक है, वैसे ही तो 5 का square होगा 25 और 25 का square root होगा, 40, ए स्वारी 5, ठीक है, यह root है, और यह square ठीक है, अब आपको समझ में आ गया कि square root क्या होता है, square तो आपको पता है पहले से ही क्या होता है, और square root अब क्या होता है, अब suppose यह 49 है तो आप तो easily बता सकते हो कि इसका square root 7 होगा 100 है तो आप बता सकते हो कि इसका square root है वो 10 होगा ठीक है? जैसे 36 दिया हुआ है तो आप बता सकते हो square root इसका 6 होगा लेकिन अगर आपको कोई बड़ा number दे दिया जाए suppose 169 है तो आप कैसे बताओगे कि इसका square root क्या होगा? ठीक है? इसको find out करने के लिए कुछ methods है square root find out करने के लिए कुछ methods होते है उन methods के बारे में हम लोग इस वीडियो में discuss करेंगे हैं तो बहुत सारे method होते हैं लेकिन exercise 6.3 में आपके लिए जो जो method काम आने वाला है वो method अभी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ठीक है? तो मैं इसको रब करता हूँ और देखते हैं कौन-कौन से method है ठीक हो square root find out करने के लिए सबसे पहला जो method है उस method का नाम है repeated subtraction ये एक method का नाम है repeated subtraction जैसे कि आपको समझ में यहा रहा होगा कि इसमें कुछ चीज subtract करना है क्या subtract करना है? ठीक है? देखते हैं तब उसको ये एक number दे दिया आपको 100 और आपको बोल रहा है कि इसका square root find out करना है repeated subtraction method से तो आप कैसे करोगी? इससे पहले आपन देखते हैं आपको पता है कि odd number क्या होता है ठीक है? वो number जो 2 से completely divisible ना हो जिसका remainder 1 बच जाए वो odd number होता है या फिर easy में आप ले सकते हो कि 1 के बाद एक एक number छोड़ के जो number आता है वो odd number होता है जैसे 1 के बाद 2 आ गया 2 odd number नहीं है 3 एक odd number है फिर 4 एक odd number नहीं है 5 एक odd number है 6 odd number नहीं है 7 odd number है 8 odd number नहीं है 9 odd number है 10 नहीं है 11 है 12 नहीं है 13 है 14 नहीं 15 है 16 नहीं है 17 है फिर उसके बाद 18 नहीं है 19 है 20 नहीं है 21 है एड सो ओन ठीक है तो ये सारे odd number से आपको पता है Repeated subtraction method में क्या करते हैं जिस number का हम लोगों को square root निकालना है उसमें से one से start करके सारे odd numbers को subtract किया जाता है कब तक जब तक वो value 0 ना हो जाएं For example हम लोग को find out करना है कि 100 का square root क्या है अब सबसे पहले square root कैसे उसको represent कैसे करते हैं ये आएगा इस तरीके से 100 को इस तरीके से एक छत्री के अंदर डाल देंगे इसका मतलब ये हो क्या ये इसका square root हमको find out करना है अब कैसे करेंगे सबसे पहले पहला odd number है one 100 में से one को subtract करेंगे 100 में से one को अगर subtract किया जाया है तो आता है 99 99 में से 3 को subtract करेंगे 99 minus 3 तो होगा 96 उसके बाद का odd number है 5 तो 96 में से 5 को subtract करेंगे यहां आगया 91 उसके बाद 7 है odd number तो 91 में से 7 को subtract कर देंगे तो यहां आजाएगा 91 minus अगर आप 7 करोगे तो आजाएगा 84 फिर 84 में से 9 को subtract करेंगे क्योंकि 7 के बाद odd number 9 है 9 को subtract कर देते हैं तो यहां आ जाएगा 14-9, 5 और यह हो गया 75, 75 में से 11 को सब्ट्राक्ट करेंगे, 9 के बाद वाला जो odd number है 11 है, minus 11, तो यह आ गया 4, 7-1 हो गया 64, 64 में से फिर से 13 को सब्ट्राक्ट करेंगे, minus 13, 13 को गया सब्ट्राक्ट करेंगे तो यह हो गया 1, और यह हो गया 5, 51, 51 में से 15 को सब्ट्राक्ट करेंगे, अगर 51 में से 15 को सब्ट्राक्ट किया जाए, यह हो गया 6 और 4 यह हो गया 3, 36, 36 में से 17 को सब्ट्राक्ट करेंगे 17 को सब्ट्राक्ट करने से यह आएगा 16 minus 7 यह हो गया 9 और 2 minus 1 19 अब देखो 17 के बाद का और नमबर है 19 तो यहाँ पर 19 को अपन सब्ट्राक्ट कर देंगे अंसर आ गया 0 तो repeated subtraction मेथड में odd numbers को subtract किया जाता है जब तक कि 0 ना आ जाए कई बारी होगा कि यहाँ पर 0 नहीं आएगा यहाँ पर कुछ remainder बच जाएगा आगे subtract नहीं होगा तो उसका मतलब यह होगा कि यह जो number यह perfect square नहीं है इसका square root नहीं निकाला जा सकता तो अब आपन बात में देखेंगे फिलहाल आपके पास ऐसे ही number आएंगे जो perfect square होंगे और आपको repeated subtraction number से उसका root find out करना पड़ेगा square root तो अब 100 का square root कितना होगा तो अब 100 का square root कैसे पता चलेगा आपको आपने कितने बार subtraction किया है वो आपको count करना पड़ेगा आप count करो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस दस बार subtract करने के बाद number आगे 0 तो इसका square root हो जाएगा 10 तो आप ऐसे भी करके देखोगे तो 10 into 10 हो जाता है 100 तो जब 100 का square root निकालते हैं तो 100 क्या है, 100 किसका 100 का square root क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा, क्योंकि 10 का square is equals to 100 होता है तीक है, यही चीज़ हम लोग देखें 100 का square root हो गया 10 और 10 का square है 100 इसी तरीके से याँग कोई भी दूसरा number दे देगा तो आपको बस odd numbers को subtract करते जाना है जब तक कि 0 ना आ जाए जब 0 आ जाएगा तो आपको count करना है कि कितने बार में वो 0 आया है जितना भी count आएगा वो इसका square root होगा तो यह method है repeated subtraction method इसके बाद एक और method है, वो भी अपन देखते है इसको मैं रब करता हूँ square root find out करने का जो दूसरा method है उसका नाम है prime factorization यह जो method है सबसे famous method है और सबसे easy method है इस method से आप किसी भी number का square root find out कर सकते हो तो आपने एक example ले ले लेते हैं अगर check करना है 256 का square root क्या होगा इसका square root हम लोगो find out करना है छोटा number होगा तो आप easy ली देख के बता सकते हो बड़ा number है तो इसको कैसे find out करें है prime factorization method में आपको करना कुछ नहीं है सिर्फ इसका LCM निकालना है 256 का LCM निकालना है 256 LCM कैसे निकालेंगे last में even number है 6 खích से divisible है तो 2 से करेंगे 2 1 सा 2 यह आगया Türkiye 2 2 सा 4 और यह हो गए 16 2 8 सा 16 फिस से last में even number है 2 से divisible है 2 6 सा 12 2 4 सा 8 फिस से last में even number है 2 से divisible है 2 से करेंगे 2 3 सा 6 और 2 2 सा 4 32 भी 2 से divisible है क्योंकि last में even number जब तक last digit even number है 2 से divide कर सकते हो फिर से 2 से divide करेंगे तो यह हो गया 2 1s are 2 और यह हो गया 12, 2 6s are 12 फिर से 2 से divisible है 8 times में 2 से divisible है 4 times में 2 से divisible है 2 times में और last में 2 से divisible है 1 times में अब आपको क्या करना है यह जो है यह 2, यह जितना भी 2 आया है यह 256 का factors है तो इसको आपन पहले यहाँ पर लिख लेते हैं count कर लो किते बाढ़ 2 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 बाढ़ 2 है 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 2 आप count कर लो यहाँ पर यह हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और यह हो गया 8 ठीक है इसका मतलब है कि जब 2 को इतने बार into किया जाए 256 आ जाएगा ठीक है अब यहाँ पर आप क्या करना है पेर बनाना है यह एक पेर हो गया यह दूसरा पेर हो गया यह तीसरा पेर हो गया और यह चौथा पेर हो गया अब हर पेर में से एक एक नंबर को बाहर निकालना है जैसे कि यहाँ पर दो बार 2 है 4 to the 8, 8 to the 16, यहां आगया 16, यानि कि 16 जो है 256 का स्क्वाइर रूट है, 16 को अगर इसका स्क्वाइर निकाल होगे तो 256 होता है, 16 का स्क्वाइर हो गया है 256 और 256 का स्क्वाइर रूट होगा 16, ठीक है, तो प्राइम फेक्टराइजेशन मेथड से LCM निकाल के, पेर में पहले आपको उसको बना लेना है, और हर पेर में से एक एक नंबर आपको निकाल लेना है, और उसका multiplication कर देना है, तो आपको square root पता चल जाएगा कि इस नंबर का square root कितना होगा, ठीक है, तो बस ये दो method अभी आपको exercise 6.3 में काम आने वाला है, तो इन दोनों method को आपको अच्छे से सीख लेना है, वीडियो के एक बार और अच्छे से देख लो, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो से आपन exercise 6.3 के questions को देना है, स्कार्ट करेंगे